India में सात पॉइंट दो नौ करोड़ लोग diabetes के शिकार हैं और ऐसा माना जा रहा है कि ये नंबर दो हज़ार तीस तक बढ़ के नौ पॉइंट आठ करोड़ हो जाएगा। आज चौदह नवंबर है और आज वर्ल्ड डायबिटीज़ डे है। आज हम देखेंगे ऐसे छः स्टेप्स जो diabetes को प्रिवेंट कर सकते हैं या आपको उसके शिकार होने से बचा सकते हैं। इससे पहले कि हम स्टेप्स में आए, हम थोड़ा diabetes को जान लेते हैं। diabetes दो टाइप की होती हैं, एक होती है type one diabetes, दूसरी होती है type two diabetes. Type one diabetes को ऑटो इम्यून diabetes भी बोला जाता है और इसको मैनेज नहीं किया जा सकता है लाइफस्टाइल चेंजेस से, इसलिए इसमें इंसुलिन की रिक्वायरमेंट होती है और बाहर से इंसुलिन के इंजेक्शन देने पड़ते हैं। अगर बात करें type two diabetes की, तो ये एक ऐसा टाइप की diabetes है जिसको हम लाइफस्टाइल से मैनेज कर सकते हैं। अगर आप अनकंट्रोल diabetes रखते हैं तो इससे eye problem, kidney problem, heart disease और बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो आइए देखते हैं वो छः स्टेप्स कौन से हैं। पहला, आपको हर हफ्ते दो दो हज़ार कैलोरी बर्न करने होंगे, क्योंकि ऐसा बहुत सारे स्टडी में पाया गया है कि एक्सरसाइज जो है वो इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ा देता है, जिससे ब्लड शुगर कंट्रोल होता है। अब आप कैसे बर्न कर सकते हैं दो हज़ार कैलोरी हर हफ्ते में? तो चालीस से पैंतालीस मिनट ब्रिस्क वॉक तेज तेज़ी से चलें, कम से कम कोशिश करें कि हफ्ते में पाँच दिन ये ज़रूर करें। इसके अलावा आप साइकिलिंग, स्विमिंग या फिर एरोबिक एक्सरसाइज कर सकते हैं। एक्सरसाइज से पेनक्रियास, वो ऑर्गन जो इंसुलिन बनाता है, उसकी भी एक्सरसाइज होती है। दूसरा, फास्ट फूड खाने से diabetes की रिस्क चालीस परसेंट तक बढ़ जाती है। सैंतीस स्टडी यानी सैंतीस स्टडी ये कंक्लूड किया है कि जब आप ऐसे कार्ब खाते हैं, ऐसे कार्बोहाइड्रेट खाते हैं जो कि जल्दी डाइजेस्ट हो जाते हैं, तो आपकी diabetes की रिस्क चालीस परसेंट तक बढ़ जाती है। वाइट ब्रेड, पास्ता और मैदा से बने फास्ट फूड, इनमें फाइबर को रिमूव कर दिया जाता है, इसलिए ये फास्ट डाइजेस्टिंग कार्ब्स बन जाते हैं। कोशिश करें कि इस टाइप के फूड को एक हफ्ते में एक बार से ज़्यादा ना खाएं। तीसरा, हर दिन पच्चीस ग्राम फाइबर खाने की कोशिश करें। हर दो हज़ार कैलोरी पर कोशिश करें कि पच्चीस ग्राम फाइबर खाएं। फाइबर की मात्रा भरपूर में लेने के लिए आप कोशिश कर सकते हैं कि हरे मटर, होल ग्रेन, सेव वो भी छिलके के साथ, या दलिया खाएं। इनमें फाइबर की भरपूर मात्रा पाई जाती है। फाइबर खाने से आपका वेट मैनेज रहता है, वेट कंट्रोल रहता है। इसके अलावा ये आपके ब्लड शुगर को भी नियंत्रित करता है, यानी कि अगर आप फाइबर भरपूर मात्रा में लेते हैं तो खाने से निकलने वाली जो शुगर रहती है वो ब्लड में बहुत धीरे धीरे आती है, जिससे आपके पेनक्रियाज को टाइम मिल जाता है इंसुलिन निकालने का और ब्लड शुगर कंट्रोल हो जाता है। चौथा, कोशिश करें कि हर एक घंटे में पाँच से सात मिनट चलें। सैंतालीस यानी कि सैंतालीस स्टडी ऐसा कंक्लूड करती हैं कि जब आप बहुत लंबे समय तक बैठे रहते हैं तो आपका diabetes का रिस्क इक्यानवे परसेंट तक बढ़ जाता है। एक बच्चों में एक स्टडी ने पाया है कि जब बच्चे एक घंटा स्क्रीन के सामने बैठते हैं तो उनकी इंसुलिन सेंसिटिविटी आठ पॉइंट सात परसेंट तक घट जाती है। इसको दूर करने के लिए आप कोशिश करें कि आप हर घंटे पाँच से सात मिनट ज़रूर चलें। पाँचवा, हर दिन विटामिन डी का सेवन करें। कोशिश करें कि धूप लें हर दिन। Diabetes करंट रिपोर्ट के मुताबिक विटामिन डी शुगर या diabetes को कंट्रोल करने में बहुत ही बड़ा रोल है इसका। अगर आप भरपूर मात्रा में या जितना ज़रूरत है उतनी मात्रा में विटामिन डी लेते हैं तो ये आपके टाइप टू diabetes के रिस्क को तैंतालीस परसेंट तक कम कर सकता है। अगर बात करें कि अच्छे सोर्सेस क्या हैं विटामिन डी की, तो इसमें आते हैं कि fish, curd, orange juice. Vitamin D आप सनलाइट से भी ले सकते हैं। कोशिश करें कि हफ्ते में दो बार तीस मिनट तक धूप सेकें, इससे आपको भरपूर मात्रा में विटामिन डी मिल जाएगा। छठवां, ब्लैक कॉफ़ी या ग्रीन टी पिएं। ऐसा माना गया है और स्टडीज़ में पाया गया है कि अगर आप डेली ब्लैक कॉफ़ी पीते हैं तो उससे आपकी diabetes की रिस्क है, टाइप टू diabetes की रिस्क वो आठ परसेंट तक घट जाती है। कॉफ़ी और टी में एंटीऑक्सीडेंट मिलता है जिसको हम बोलते हैं पॉलीफिनॉल्स। ग्रीन टी में भी और एंटीऑक्सीडेंट मिलता है जिसको बोलते हैं एपिगैलेक्टोचिन गैलेट, जिसके कारण इंसुलिन की सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है और वो अपना काम अच्छे से कर पाता है। कॉफ़ी और ग्रीन टी दोनों में कैफीन की मात्रा पाई जाती है जिस जो आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा रखता है और आपकी वेट मैनेज करता है, और वेट कंट्रोल होने के कारण diabetes का रिस्क कम हो जाता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैंने आपको जितने भी चीज़ बताई इसके सोर्सेस हैं American Diabetes Association, National Library of Medicine, Endocrine Society और बहुत सारे अन्य किए गए स्टडीज़। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।